हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं annapurna and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड हेल्दी snacks, वो भी फ्रेश कॉर्न भुट्टे के साथ, जो खाने में टेस्टी तो है ही, साथ ही बहुत ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही इंस्टेंट क्विक रेसिपी है जो तुरंत बनती है, बिल्कुल ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो ऐसे टेस्टी यम्मी हेल्दी snacks के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है फ्रेश कॉर्न। ये जो फ्रेश भुट्टा होता है वो मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि अभी सीज़न है, रेनी सीज़न का टाइम है, तो ये इजीली अवेलेबल है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप फ्रोज़न भी यूज़ कर सकते हैं, बट आप कोशिश कीजिए इस रेसिपी के लिए आप इस तरीके के फ्रेश कॉर्न का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश कॉर्न लिया है। लेने के बाद इसका छिलका उतार लिया है। छिलका उतार कर अभी मैं इसे तोड़कर इसे मैं दाने अलग करके दिखा रही हूँ। आपको जो मेथड इजी लगता है आप वो मेथड यूज़ कर सकते हैं। मैं जिस तरीके से करती हूँ वो मेथड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अभी मैंने इसको इस तरीके से तोड़ लिया है। तोड़ने के बाद आप दो तरीके यूज़ कर सकते हैं। एक तो आप इसे इस तरीके से छील सकते हैं, बट इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप इस तरीके से भी छील सकते हैं, या नाइफ़ लेकर इस तरीके से बीच में से पहले दो रो को निकाल लीजिए। दो रो निकालने के बाद बाकी का जो भुट्टा है वो आप इजीली निकाल सकते हैं। नाइफ़ से काट कर भी निकाल सकते हैं, बट वैसा निकालने से इसमें भुट्टे के रेशे आते हैं। बट इस तरीके से अगर आप निकालोगे तो उसमें रेशे भी नहीं आएंगे और बहुत जल्दी भुट्टे के जो दाने हैं वो भी अलग हो जाएंगे। आप देख सकते हैं बहुत इजीली भुट्टे के दाने निकल रहे हैं। तो इसी तरीके से हम लोग पूरे भुट्टे को निकाल लेते हैं। तो अभी यहाँ पे मैंने दोनों भुट्टों को क्लीन कर लिया, उसके दाने अलग कर लिए हैं। अब अभी इन्हें एक बार वॉश करके हम यूज़ करेंगे। तो अभी मैंने भुट्टे को वॉश कर लिया है। उसके बाद मैंने इसको डाला है एक मिक्सी के जार में। डालकर इसे हमें दरदरा ग्राइंड करना है, इसका चिकना पेस्ट नहीं बनाना है। थोड़े से भुट्टे के दाने मैंने अलग कर लिए हैं, ये ऊपर से डालेंगे। उसके बाद मैं इसमें तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक टीस्पून जीरा डाल रही हूँ। डाल के इसे दरदरा ग्राइंड करना है। चिकना अगर ग्राइंड करेंगे तो ये पानी छोड़ेगा और इसमें बहुत ज़्यादा आटा या बेसन लगेगा, इसलिए हमें इसे दरदरा ही ग्राइंड करना है इस तरीके से। और दरदरा ग्राइंड करने से वड़े भी क्रिस्पी बनेंगे। अब मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ ग्राइंड किया हुआ कॉर्न। डालकर इसमें मैं कुछ वेजिटेबल्स डाल रही हूँ, शिमला मिर्च, गाजर, प्याज और हरा धनिया। वेजिटेबल कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट मैं इसे और हेल्दी बनाने के लिए वेजिटेबल ऐड कर रही हूँ। उसके बाद हाफ टी स्पून नमक है और एक चुटकी जितना हींग है। और ये है बेसन। बेसन मैं दो टीस्पून डाल रही हूँ। उसके बाद इसमें मैं चावल का आटा भी दो टीस्पून डाल रही हूँ। आप दोनों में से बेसन या चावल का आटा कोई एक भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है।
बेसन दो टीस्पून है, चावल का आटा भी दो टीस्पून है। बट चावल का आटा इसमें कितना लगेगा वो डिपेंड करता है आपके ग्राइंड करने के ऊपर। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा ग्राइंड करोगे तो चावल का आटा या बेसन ज़्यादा लगेगा, बट अगर आप दरदरा ग्राइंड करोगे तो कम लगेगा। ये अभी थोड़ा सा और गीला है तो मैं एक टीस्पून और चावल का आटा डाल रही हूँ। डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखना अगर ये बॉल बन रहा है, इसमें शेप आ रहा है, तो अब हमें और आटा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये परफेक्ट है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ बाकी के कॉर्न जिसे हमने अलग कर लिया था। उसके बाद मैं इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अब हम इसके बनाएंगे वड़े। और ये आटे को बनाने के तुरंत बाद, ग्राइंड करने के तुरंत बाद वड़े बनाना ज़रूरी है, अदरवाइज़ इसमें पानी छूटेगा और वड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे। अब वड़े आप इस तरीके से भी बना सकते हैं या इस तरीके से बीच में होल करके ऐसे वड़े भी बना सकते हैं। अब ये बन के रेडी है। मैंने तेल गर्म होने रख दिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ एक एक वड़े। डालकर, डालते समय तेल गर्म है, उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखकर सारे वड़ों को ऊपर नीचे पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। ये वड़े में जैसे मैंने वेजिटेबल ऐड किया है, उसकी जगह आप एक कटोरी चना दाल एक घंटे के लिए भिगाने के बाद ग्राइंड करके भी यूज़ कर सकते हैं। बट अगर इस तरीके से वेजिटेबल डालेंगे तो ये टेस्टी तो रहेगा ही, साथ ही हेल्दी। या फिर आप सिंपल सिर्फ कॉर्न के साथ भी ये vada बना सकते हैं, वैसे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मैंने इसको अच्छे से पलटते हुए क्रिस्पी होते तक फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैं इसे निकाल रही हूँ प्लेट में और इसी तरीके से हम लोग सारे वड़े फ्राई कर लेंगे। ये वड़े आप किसी भी चटनी सॉस के साथ सर्व कर सकते हो या ऐसे भी खाने से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब आप भी ये टेस्टी वड़े ज़रूर बनाइए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी करें। Thank you.